सो हे गाइस, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सभी ठीक हों। तो आज हम जानने वाले हैं जियो के फिजिकल सिम कार्ड को ई सिम में कैसे कन्वर्ट करते हैं। 2024 के अंदर प्रोसेस सारा चेंज हो चुका है, तो स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि कैसे फिजिकल सिम कार्ड को ई सिम में कन्वर्ट करेंगे। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि जो भी आपका फिजिकल सिम कार्ड है जिसको आप ई सिम में कन्वर्ट करना चाहते हैं, वो सिम कार्ड आपके फ़ोन के अंदर होना चाहिए, जिस भी फ़ोन के अंदर आप eSIM एक्टिवेट करना चाहते हैं। दूसरी चीज़, उस सिम के अंदर रिचार्ज होना चाहिए, एसएमएस आ सकें और जा सकें। तीसरी चीज़, आपके जियो नंबर के साथ में आपकी ईमेल आईडी रजिस्टर होनी चाहिए। और अगर आपकी ईमेल आईडी रजिस्टर्ड नहीं है तो आपको करना क्या है, बहुत ही सिंपल सा तरीका है, माई जियो ऐप डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर जो है आपको मोबाइल नंबर से लॉगिन कर लेना है। अब यहाँ पर मैनुअल ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। अभी यहाँ पर जो है प्रोफाइल एंड सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोबारा से आपको प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख जाएगा ईमेल आईडी का, यहाँ से आप चेंज भी कर सकते हैं अगर आपकी कोई ईमेल आईडी पुरानी रजिस्टर्ड है। अदरवाइज अगर आपके पास रजिस्टर्ड ही नहीं है तो आप यहाँ पर नई ईमेल आईडी रजिस्टर कर सकते हैं। चलिए सिम कार्ड अपने फ़ोन के अंदर डाल लीजिए। अगर एंड्रॉयड है तो एंड्रॉयड के अंदर डाल लीजिए, अगर आईफोन वगैरह है तो आईफोन के अंदर डाल लीजिए। और यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको जाना है मैसेज वाले ऑप्शन के अंदर। यहाँ पर मैसेज वाले ऑप्शन के अंदर जाना है और न्यू मैसेज यहाँ पर क्रिएट करना है। मैसेज हमें सेंड करना है 199 के ऊपर। यहाँ पर टाइप करना है गेट, सारा कैपिटल में होगा, गेट eSIM, इतना हो गया, एंड स्पेस देना। अब यहाँ पर आपको ई I D number डालना है। ई I D number मिलेगा कहाँ से, आपको जो बैक आ जाना है, सेटिंग के अंदर जाना है और यहाँ पर जाएंगे अबाउट के अंदर, जनरल एंड अबाउट। यहाँ पर जो हमें नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे थोड़ा सा, यहाँ पर देखेंगे ई I D number दिख रहा है, इस पर लॉन्ग प्रेस करेंगे और इसको कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद बैक आ जाएंगे और एसएमएस के अंदर जाएंगे, यहाँ पर हमें पेस्ट कर देना है। पेस्ट करेंगे और इसको सेंड कर देंगे। तो एसएमएस हमारा जा चुका है, सेंड हो चुका है। अब हमें एक जियो की तरफ से नया एसएमएस आएगा, उसका वेट करना है। तो एसएमएस आ चुका है, इस पर क्लिक करेंगे। अब हमें वन रिप्लाई करना है। याद रहे यहाँ पर रिप्लाई नहीं करना है, जो एसएमएस आया है यहाँ पर आपको वन रिप्लाई नहीं करना है। अभी जिस नंबर पे हमने एसएमएस सेंड किया था उसी नंबर पे हमें वन रिप्लाई करना है। तो आ जाएंगे फिर से 199 के ऊपर और यहाँ पर जो है वन रिप्लाई कर देंगे। वन रिप्लाई करेंगे। अब हमारे पास फिर से एक एसएमएस आएगा, फिर से हमारे पास एक एसएमएस आ चुका है, इस पर क्लिक करेंगे। तो अभी हमारे पास कॉल आ चुकी है, इसको पिकअप करेंगे।
The SIM upgrade request for your Jio number 9 7. Press 1 to share your consent to process the request. Press 2. Thank you for your response.
तो ये कंफर्मेशन कॉल होता है, जैसे आप वन रिप्लाई करेंगे उसके बाद एक एसएमएस आएगा, उसके जस्ट बाद कॉल आ जाएगा, उसको आपको पिकअप करना है। वहाँ पर जो आपको वन प्रेस करना है कंफर्मेशन के लिए कि हम प्रोसेस आगे बढ़ाएं या फिर नहीं। तो हमें प्रोसेस बढ़ाना है तो हम वन रिप्लाई कर देंगे, यानी कि वन प्रेस कर देंगे। उसके बाद जो है हमारा प्रोसेस आगे बढ़ जाएगा। कुछ इस तरीके का आपके पास एसएमएस आएगा जहां पर बताया जा रहा है कि आपको दो घंटे वेट करना है, दो घंटे के बाद आपका eSIM जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा। और एक और आपके पास एक एसएमएस आया कुछ इस तरीके का, जहां पर आपको प्रोफाइल एक्टिवेशन कोड मिलेगा और आपका eSIM नंबर क्या है वो मिलेगा, I M S I number आपको मिलेगा, आपका सर्कल क्या है वो बताया जाएगा, सारी चीज़ें यहाँ पर दिखेंगी। बस आपको अब वेट करना है दो घंटे का। चलिए वेट करते हैं दो घंटे, उसके बाद ऐड कैसे करना है, प्रोसेस कैसे करनी है, वो सारी चीज़ें बताता हूँ।
Two hours later.
Proper दो घंटे कंप्लीट हो चुके हैं और हमारे स्मार्टफोन से नेटवर्क जा चुके हैं। यहाँ पर देख सकते हैं नो सर्विस दिखाई दे रहा है। अब आपको करना क्या है, अब आपको वाईफाई कनेक्ट करना है। आप किसी भी दूसरे फ़ोन से हॉटस्पॉट ऑन करके वाईफाई कनेक्ट कर लीजिए। अब आपको जो है बैक जाना है और यहाँ पर जो है सेटिंग के अंदर जाना है। सेटिंग के अंदर आप देखेंगे सबसे ऊपर ही आपको एक पॉपअप दिखेगा, सेटअप मोबाइल सर्विस। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपको दिखेगा एक्टिवेट eSIM, कंटिन्यू यहाँ से कर देना है। थोड़ा सा वेट करना है, एक से दो मिनट वेट करेंगे और यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ आ गया मोबाइल प्लान सेटअप कंप्लीट। अब यहाँ पर जो आपको डन कर देना है। डन करेंगे तो यहाँ से जो है आपको डिफ़ॉल्ट लाइन सेट करने के लिए बताएगा, तो आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। प्राइमरी कर देता हूँ मैं, अगेन प्राइमरी बना देता हूँ इसको, प्राइमरी, सारा कुछ ओके ओके हो गया। और अभी देखेंगे हमारे फ़ोन के अंदर फिर से नेटवर्क आ चुके हैं। यहाँ पर देख सकते हैं जियो लिखा हुआ है और ऊपर वाला जो हमारा फिजिकल सिम पड़ा है उसमें नो सर्विस लिखा हुआ आ रहा है। सो आई होप कि आप सभी को समझ में आया होगा कि कैसे ई सिम कार्ड को एक्टिवेट करते हैं। और यहाँ पर मैंने अपना फिजिकल वाला दूसरा जियो का सिम भी डाल लिया। यहाँ पर देख सकते हैं दो नेटवर्क यहाँ पर शो कर रहे हैं आपको, दोनों जियो के सिम मेरे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो कर देना लाइक और चैनल को कर लेना सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो के अंदर, तब तक be safe and be healthy.